मुझे खुशी है कि आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारत सरकार ने 2016 में दिव्यांग जन अधिकार कायदा का लागू किया गया और इस कानून के प्रति यही उद्दिष्ट था कि हमारे दिव्यांगों का विकास हो और उनको सम्मान से जीवन में जीने का अधिकार प्राप्त हो। और इसीलिए दिव्यांग और ज्येष्ठ नागरिक जो है उनके जीवन को सुसह्य करने के लिए भारत सरकार ने अनेक कार्यक्रम लिए हैं। मैं वीरेंद्र कुमार जी को विशेष रूप से धन्यवाद दूंगा कि उनके मार्गदर्शन में आज का यह कार्यक्रम हो रहा है। जो हमारे समाज के आखिरी पायदान पर खड़े हैं, जो शोषित है, वंचित है, जिनके पास रहने के लिए मकान नहीं है, खाने के लिए रोटी नहीं है, जिनका शरीर पर कपड़ा नहीं है, उस दरिद्र नारायण को हम भगवान माने और हम उसकी निरंतर सेवा करते रहे। और जिस दिन इस दरिद्र नारायणों को रोटी, कपड़ा और मकान मिलेगा, उसी दिन हमारा कार्य पूरा होगा, ऐसा हम समझेंगे। ये पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी का सामाजिक आर्थिक चिंतन अंत्योदय के रूप में हम सबके लिए एक मार्गदर्शक तत्व है। पर जैसे दीनदयाल जी ने कहा है, वैसे महाराष्ट्र में हमारी आस्था और श्रद्धा, हमारी महाराष्ट्र ये साधु संतों की भूमि है। ज्ञानेश्वर महाराज, तुकाराम महाराज, हमारे विदर्भ में तुकड़ोजी महाराज, गाड़गे महाराज, गजानन महाराज, हमारे यहाँ ताजुद्दीन बाबा हो, हर जगह पर हमारी संस्कृति और इतिहास में हमारे साधु संतों का बहुत बड़ा योगदान रहा है। तुकाराम महाराज जी ने कहा है, जे का रंजले गांजले त्यासी म्हणे जो आपुले, तोची साधु ओळखावा, देव तेथेची जाणावा। मुझे लगता है कि आज की ये वयोश्री योजना, assistance to disabled person ADIP, और जो 60 साल के ऊपर जो हमारे ज्येष्ठ नागरिक है उनके लिए ये योजना है, ये एक प्रकार से जो रंजले गांजले है उनकी सेवा करने का एक सुनहरा अवसर आपके लोक प्रतिनिधि के नाते मुझे और हमारी सरकार को, मोदी जी को, वीरेंद्र कुमार जी को, आप सब लोगों ने दिया है। इसके लिए मैं हमको भाग्यवान समझता हूं, नसीबवान मानता हूं। और आपका आशीर्वाद, आपकी शुभकामनाएं ही हमें जीवन में शक्ति देती रहेगी।
बहनों और भाइयों, हमने 27 फरवरी से 23 अप्रैल 22 तक सब ज्येष्ठ नागरिक और दिव्यांगों के लिए जांच शिविरों का आयोजन किया गया था। इसमें नागपुर शहर में 28,000 और ग्रामीण में 8,000 ऐसे 36,000 लोगों की जांच हुई और उसमें से करीब 2,41,000 विविध प्रकार के उपकरण और साहित्य वितरित होने वाले हैं। अब इसका रजिस्ट्रेशन अभी भी चालू है, यह संख्या बढ़ रही है। आधार कार्ड के आधार पर उनको वो भी आज भी अवसर प्राप्त हो रहा है। ये 40 करोड़ रुपए का साहित्य आज हमारे ज्येष्ठ नागरिक और दिव्यांगों को मिल रहा है। एक प्रकार से ये देश के इतिहास में ये सबसे पहला कार्यक्रम है कि जितने इतनी बड़ी संख्या में इसका आयोजन हुआ है। मैं समाज कल्याण विभाग के मंत्री आदरणीय वीरेंद्र कुमार जी को, उनके सचिव, उनके जॉइंट सेक्रेटरी और उसमें उनके सभी मंत्रालय के अधिकारियों को, हमारे म्यूनिसिपल कमिश्नर राधाकृष्णन जी, उनके नेतृत्व में सभी महानगर पालिका के अधिकारीगण और विशेष रूप से हमारे विधायक मोहन मते और उनके मार्गदर्शन में हमारे जो नगर सेवक है, विशेष रूप से उन्होंने घर घर जाकर ये काम किया है। वो दिव्याताई गुरुडे, रूपाली ठाकुर, स्नेहल बिहारे, स्वाति आखतकर, मंगला खेकरे, उषाताई पायलट, कल्पना कुंभलकर, भारती लेंडे, विद्या मडावी, लीलाताई हाथीवेड, वंदना भगत, रीता मुळे, राजेंद्र सोनकुसरे, पिंटू झलके, नागेश सहारे, भगवान मेंढे, अभय गोटेकर, नागेश मानकर, दीपक चौधरी, नीताताई ठाकरे और देवेंद्र दस्तूरे। ये दक्षिण नागपुर के प्रमुख लोगों को भी विशेष रूप से धन्यवाद दूंगा कि इन्होंने घर घर जाकर दिव्यांगों को लाया, उनको पहुंचाया, उनकी सेवा की, उनके नाम रजिस्टर किए और उनको सहयोग किया, इसलिए उनको भी आपकी ओर से बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। अभी आपके सामने विशेष रूप से हमारे जो दिव्यांग के क्षेत्र में हमारे प्रमुख कार्यकर्ता है चौहान जी, जो 25 करोड़ का उद्योग चलाते हैं। मैंने अभी मंत्री जी को बताया कि उनके फैक्ट्री को आग लग गई, फैक्ट्री बर्बाद हो गई, पर वो रोए नहीं, मेरे पास आए, हमने सब कोशिशें की, बैंक को फिर से लोन देने के लिए बाध्य किया और संकटों पर मात करके एक दिव्यांग व्यक्ति 25 करोड़ का धंधा कर रहा है और खड़ा किया उनके विश्वास के साथ। उनको मैंने इसलिए बोलने के लिए कहा था कि उनके तरफ देखकर आपके मन में आत्मविश्वास पैदा हो, आपके मन में कामयाबी के लिए एक महत्वाकांक्षा पैदा हो। और वो गाना था ना, हम होंगे कामयाब एक दिन, उसी प्रकार से हम हमारे जीवन में यशस्वी होंगे, इसी भाव से आज का यह कार्यक्रम हुआ है। मैं विशेष रूप से धन्यवाद दूंगा आदरणीय वीरेंद्र कुमार जी को कि उन्होंने हमारे नागपुर के लिए आज दिव्यांग पार्क की योजना को मंजूर करने की घोषणा की है।